भारत के उत्तरपूर्वी दिशा में, जहां सूरज की रौष्णी ब्रह्मपुत्र की लहरों को छूती है, वही एक प्रागैतिहासिक जानवर घूमता है, एक सींग वाला गैंडा, जिसे आप भारतिय गैंडा भी कह सकते हैं, अपनी कवच जैसी खाल के साथ, एक सींग वाल बड़ा गैंडा पूरी ब्रह्मपुत्र घाटी पर राज करता है, एक सींग वाला गैंडा, पूरे एशिया का दूसरा सबसे बड़ा जमीनी जानवर है, साथ ही इनका आकार भी लगभग सफेद गैंडे के समान ही होता है, लेकिन भारतिय गैंडे की त्वचा अधिक है, वैसे तो ये नेपाल में भी पाए जाते हैं, मगर इनकी कुल आबादी का 90 प्रतिशत हिस्सा असम के काजी रंगा राश्ट्रिय उद्यान में रहते हैं, तो दोस्तों भारतिय गैंडे के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट में बताएं